Hello friends, welcome my YouTube channel. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जीके एंड जीएस के 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो आपके सभी आने वाले एग्जाम के लिए हेल्पफुल होंगे। तो इसलिए आप वीडियो को बिना स्किप के पूरे एंड तक देखते रहिए। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं।
तो यहाँ पर आज का पहला क्वेश्चन है, मुगल वंश की नींव किसने रखी थी? तो देखिए, सबसे पहले बता दूं, अगर आप किसी भी क्वेश्चन के बारे में जानते हैं, किसी क्वेश्चन का आंसर जानते हैं, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो देखिए, बात करें मुगल वंश की, तो मुगल वंश की नींव यानी कि मुगल काल की स्थापना किसने की थी? बाबर ने की थी। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, बाबर ने मुगल वंश की स्थापना की थी। अब देखिए कब की थी, तो ये भी पूछा जाता है, तो 1526 ईस्वी में की थी। तो देखिए जो मुगल काल था यानी मुगल वंश था, ये 1526 ईस्वी से अट्ठारह सौ सत्तावन ईस्वी तक चला था। तो मुगल वंश का संस्थापक कौन था? तो बाबर था। कई बार पूछा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कोणार्क का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ओडिशा राज्य में। तो देखिए ये जो कोणार्क का सूर्य मंदिर है यह ओडिशा राज्य के कोणार्क शहर में स्थित है। और देखिए यह सूर्य देवता को समर्पित है, तो ये भी कई बार पूछ लिया जाता है। और देखिए बता दूं कि इस मंदिर का निर्माण तेरहवीं शताब्दी में गंग वंश के राजा नरसिंह देव ने करवाया था, याद रखना है। और देखिए यूनेस्को ने इसे वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में विश्व धरोहर स्थल घोषित किया था। तो इसलिए क्वेश्चन महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि जो कोणार्क का सूर्य मंदिर है यह विश्व धरोहर स्थल में शामिल है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, ब्लैक पैगोडा किस मंदिर को कहा जाता है? तो देखिए ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि ब्लैक पैगोडा किस मंदिर को कहा जाता है, तो कोणार्क के सूर्य मंदिर को ही कहा जाता है। तो इसका आंसर ऑप्शन भी हो जाएगा कोणार्क सूर्य मंदिर को, याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है,
क्वेश्चन नंबर चार है, हुमायूं का पूरा नाम क्या था? तो देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आप इसका आंसर जानते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, नसीरुद्दीन हुमायूं। नसीरुद्दीन हुमायूं ये इसका पूरा नाम था, ज़रूर याद रखिएगा।
जयदेव द्वारा लिखित ग्रंथ कौन सा है? तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा गीत गोविंद। तो देखिए जयदेव एक प्रसिद्ध गणितज्ञ थे जिनकी महत्वपूर्ण रचनाएं थीं गीत गोविंद और रति मंजरी, तो दोनों याद रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, शहजादियों में से किसने प्रसिद्ध पुस्तक हुमायूं नामा लिखा है? तो देखिए हुमायूं नामा कई बार पूछा था किसने लिखा था, तो गुलबदन बेगम ने लिखा था। तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा गुलबदन बेगम ने। देखिए हुमायूं नामा मुगल शासक हुमायूं की जीवनी है जिसे हुमायूं की बहन गुलबदन बेगम ने लिखा था। तो गुलबदन बेगम कौन थी? हुमायूं की बहन थी, याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है।
मालगुडी डेज के रचनाकार कौन है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा आर के नारायण। देखिए मालगुडी डेज अंग्रेजी साहित्य के भारतीय लेखक आर के नारायण द्वारा लिखित एक कहानी संग्रह है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक कौन थे? तो देखिए कई बार पूछा जाता है अर्थशास्त्र बुक के लेखक कौन थे, तो चाणक्य थे। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा चाणक्य। देखिए चाणक्य को अन्य नाम कौटिल्य और विष्णुगुप्त के नाम से भी जाना जाता है। देखिए चाणक्य ये चंद्रगुप्त मौर्य के महामंत्री थे। और देखिए बात करें कि अर्थशास्त्र का जनक किसे जाना माना जाता है, तो एडम स्मिथ को माना जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, बाबर का पूरा नाम क्या था? तो देखिए ये क्वेश्चन Railway एनटीपीसी एग्जाम 2021 में पूछा गया था कि बाबर का पूरा नाम क्या था, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर, ये इसका पूरा नाम था, याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबर का मकबरा कहाँ पर है? तो देखिए बाबर का जो मकबरा है यानी कि इसकी जो कब्र है कहाँ पर है, तो काबुल अफगानिस्तान में है। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा काबुल में। अब देखिए मैं आपको बता दूं, बाबर की जो मृत्यु हुई थी आगरा में हुई थी। तो बाबर की मृत्यु के बाद इसे आगरा में ही दफनाया गया था, लेकिन बाबर की यह इच्छा थी कि उसे काबुल में दफनाया जाए, तो इसकी इच्छा अनुसार इसे काबुल में लाकर बाग में दफनाया गया था। तो इसलिए बाबर का मकबरा कहाँ पर है, तो काबुल में है, याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किससे होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? तो देखिए आप सभी जानते हैं जो कर्क रेखा है ये भारत के मध्य से होकर आठ राज्यों से होकर गुजरती है। अब आठ राज्य कौन कौन से हैं? तो देखिए गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो ये भारत के आठ राज्य ऐसे हैं जिनसे कर्क रेखा होकर गुजरती है। तो इन ऑप्शन में से इसका आंसर क्या हो जाएगा कि जहाँ से कर्क रेखा होकर नहीं गुजरती तो वो है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश से कर्क रेखा होकर नहीं गुजरती है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, हैदराबाद किस नदी के किनारे स्थित है? तो देखिए हैदराबाद किस नदी के किनारे बसा है, तो ये है मूसी नदी के किनारे। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अहमदाबाद किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो देखिए गुजरात का अहमदाबाद शहर किस नदी के किनारे है, तो आप इसका आंसर भी नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो ये है साबरमती नदी के किनारे। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? तो देखिए ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश कौन बनी थी, तो उनका नाम है फातिमा बीबी। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, फातिमा बीबी। इनका पूरा नाम है मीरा साहिब फातिमा बीबी। तो ये सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश थी। देखिए इसी के साथ ही भारत की पहली महिला न्यायाधीश भी थी। और ये किस राज्य से थी? तो केरल राज्य से थी। यह छः अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी से चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ बयानवे तक भारत के सुप्रीम कोर्ट की जज रही थी। तो याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, हुमायूं का मकबरा कहाँ पर है?
तो देखिए जो हुमायूं की कब्र है यानी कि इसका जो मकबरा है कहाँ पर है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा, दिल्ली में। हुमायूं का मकबरा दिल्ली में है। अब देखिए मैं आपको बता दूं, जो प्रसिद्ध मकबरे हैं जिनके बारे में कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अगर आप मकबरों का एक अलग से वीडियो चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं आपको इसके लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और करें और अपने स्टडी ग्रुप में भी शेयर करें। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कौन थे? तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, आत्माराम पांडुरंग। अब देखिए मैं आपको बता दूं, जो प्रार्थना समाज था तो इसकी स्थापना आत्माराम पांडुरंग तथा महादेव गोविंद रानाडे ने बम्बई में 31 मार्च अठारह सौ सड़सठ को की थी, याद रखना है। और देखिए बात करें ब्रह्म समाज की, तो ब्रह्म समाज को अठारह सौ अट्ठाईस में राजा राम मोहन राय और द्वारकानाथ टैगोर ने स्थापित किया था। इसके साथ ही जो सत्य शोधक समाज था तो इसकी स्थापना महात्मा ज्योतिबा फूले ने 24 सितंबर अठारह सौ तिहत्तर को की थी। तो आपको तीनों पॉइंट याद रखने हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह है, पोर्ट ब्लेयर बंदरगाह कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, अंडमान निकोबार द्वीप में। तो देखिए जो पोर्ट ब्लेयर बंदरगाह है यह अंडमान निकोबार द्वीप पर स्थित है, याद रखना है। और देखिए यह एक प्राकृतिक बंदरगाह है और यह भारत का सबसे छोटा बंदरगाह है, तो याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मुर्मुगांव बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, गोवा राज्य में। तो देखिए जो मुर्मुगांव बंदरगाह है तो यह एक प्राकृतिक बंदरगाह है जो गोवा राज्य में जुवारी नदी के मुहाने पर स्थित है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक ज्वारीय बंदरगाह है? तो देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैंने आपको इसके बारे में पहले ही बताया है। तो देखिए एक ज्वारीय बंदरगाह कौन सा है इनमें से? तो कांडला बंदरगाह। जो कांडला बंदरगाह है यह एक ज्वारीय बंदरगाह है, तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कपाल कुंडला के लेखक कौन है? तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, बंकिम चंद्र चटर्जी, यानी कि बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय कपाल कुंडला के लेखक हैं। देखिए ये जो कपाल कुंडला है यह इनके द्वारा लिखा गया एक बंगाली भाषा का प्रेस उपन्यास है। और आप सभी जानते हैं कि बंकिम चंद्र चटर्जी ने राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम की रचना की थी। चलिए अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध उपन्यास चरित्रहीन के उपन्यासकार कौन है? तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, शरद शरत चंद्र चट्टोपाध्याय, याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, इंडिका का लेखक कौन था? तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, मेगास्थनीज। देखिए इंडिका मौर्यकालीन भारत का एक लेख है जिसे मेगास्थनीज ने लिखा था। देखिए मेगास्थनीज यूनान का एक राजदूत था जो चंद्रगुप्त के दरबार में आया था, याद रखना है।
अहमद शाह अब्दाली के प्रथम आक्रमण के समय मुगल सम्राट कौन था? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए मोहम्मद शाह। इसका पूरा नाम है, यानी कि इसे मोहम्मद शाह रंगीला भी कहा जाता है। तो देखिए जो अहमद शाह अब्दाली था ये नादिर शाह का सेनापति था। नादिर शाह की मौत के बाद ये अफगानिस्तान का शासक बना था। उसके बाद इसने भारत पर 1748 ईस्वी से 1767 के बीच भारत पर सात बार आक्रमण यानी कि सात बार चढ़ाई की थी। इसने जो पहला आक्रमण किया था 1748 में किया था। कहाँ पर किया था? पंजाब पर किया था, जो कि असफल रहा था। तो किसके समय में हुआ था? तो मोहम्मद शाह रंगीला के समय में हुआ था। हिमालय पर्वत की एक श्रेणी अराकान योमा कहाँ स्थित है? तो देखिए जो अराकान योमा पर्वत श्रेणी है ये हिमालय पर्वत की ही एक श्रेणी है जो कि म्यांमार में है। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा म्यांमार में। देखिए अराकान योमा को ही रखाइन पर्वतमाला भी कहते हैं, तो आपको याद रखना है। और देखिए ये जो अराकान योमा पर्वत श्रेणी है ये भारत और म्यांमार की सीमा निर्धारित करती है। अब देखिए इसकी ऊंचाई कितनी है, तो इसकी ऊंचाई है तीन हज़ार चौरानवे मीटर, याद रखना है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल हो, तो प्लीज़।